आज हम Valmiki Ramayana का किष्किंधा कांड शुरू करेंगे। अरण्य कांड के अंत में राम लक्ष्मण कबंध राक्षस को मारते हैं और वो मरते समय उसी ने ही एक सलाह दी कि आगे जाकर के एक pampa तालाब मिलेगा, pampa लेक। वहाँ मातंग ऋषि का पुराना आश्रम था, ऋष्यमूक पहाड़ है, उस पहाड़ी में सुग्रीव नामक एक वानरों का राजा रहता है। आप उसके पास जाइए, वो आपको हेल्प करेंगे, उनकी मदद से, हेल्प से आप सीता को ढूंढ पाएंगे और सीता को रावण ने हरा है। इतना इंफॉर्मेशन लेकर के राम और लक्ष्मण उस pampa लेक की तरफ जाते हैं और चलते चलते राम और लक्ष्मण जब pampa सरोवर में पहुंचते हैं, pampa सरोवर की जो खूबसूरती है, किष्किंधा कांड का पहला सर्ग यहीं से शुरू होता है। पूरा pampa लेक की जो जो सुंदरता है उसका डिस्क्रिप्शन है। तो वो हमने लिया नहीं, मैं कितने तरह के ये फूल फल खिले हुए हैं, कमल खिले हुए हैं, पेड़ कैसे हैं, कैसा पवन अच्छा बहता है, बड़ा खूबसूरत वर्णन है। और राम लक्ष्मण जब दोनों उस pampa लेक के साथ साथ घूम रहे हैं या जा रहे हैं, और उस समय चैत्र मास है, मतलब वसंत का स्प्रिंग सीजन है, और pampa लेक वैसे ही इतना खूबसूरत है, ये सब देख के राम को सीता की ज्यादा याद आने लगी। वो वाल्मीकि लिखते हैं, जो चीजें आपको अपनी पत्नी के साथ घूमते हुए अच्छे लगते हैं, वही चीजें जब आप उसके बिना जाते हैं फिर वो आपको दुखदाई या पीड़ादायक या परेशान करने वाले लगते हैं। तो राम के मन में ये विचार आता था, काश सीता साथ में होती तो हम यहाँ घूमते, यहाँ बैठते। लक्ष्मण फिर राम को समझाते रहे कि आप धीरज रखिए, जो उत्साह है वो बना के रखेंगे, जब तक हमारे अंदर वो कुछ करने की वो एंथुसियाज्म, जो उत्साह बना रहेगा तभी हम कुछ अचीव करेंगे। तो उसी के साथ हम सीता को जरूर ढूंढेंगे और जो जिसने हरा है रावण उसको भी मारेंगे। तो इस तरह लक्ष्मण के समझाने के बाद राम और लक्ष्मण दोनों चलते चलते ऋष्यमूक पर्वत, अब आपको एक नए जगह पर आप पहुंचे, नया लोकेशन, नया राज्य, नए लोग, नए कैरेक्टर।
और वो सेंटर है ऋष्यमूक पहाड़। अयोध्या, अयोध्या के बाद दंडकारण्य, दंडकारण्य के अलग अलग जगह, अब हम आकर पहुंचे ऋष्यमूक पहाड़, pampa लेक के, pampa सरोवर के पास। जब दोनों चलते चलते ऋष्यमूक पहाड़ तक पहुंचे तो वहां वानरों का राजा सुग्रीव टहल रहा था और टहलते टहलते दूर से देखा दो लोग तपस्वी के कपड़े पहने हुए हैं, पर उनके पास तलवार है, धनु है, बाण है और इधर से ही आ रहे हैं। सुग्रीव ये देख करके डर गया और उसकी एंजाइटी बढ़ गई, घबराहट में उसको लगा कहीं मेरा शत्रु वाली अपना कोई दो गुप्तचर या किसी हमें मरवाने के लिए या परेशान करने के लिए कहीं दो लोगों को तो भेज नहीं दिया। तब आगे क्या होता है तो हम देखते हैं, सर्ग दो से लेंगे। तौ तो दृष्ट्वा महात्मानौ भ्रातरौ राम लक्ष्मणौ वरायुधधरौ वीरौ सुग्रीव शंकितो भवत्। उद्विग्न हृदय सर्व दिशः समवलोकयन् न व्यतिष्ठत कस्मिंचित् देशे वानर पुंगवः। वानरों का राजा सुग्रीव जब ये दोनों महात्मा भाई राम और लक्ष्मण को देखा जो बड़े अच्छे अस्त्र शस्त्रों के साथ आ रहे थे, देख करके उसको डाउट होने लगा और उसको डर लगने लगा, उसका दिल धड़कने लगा, वो चारों दिशाओं को देखने लगा, कहीं और कहीं से तो कोई लोग नहीं आ रहे हैं, कहीं वाली के द्वारा ये भेजे गए लोग तो नहीं है। नैव चक्रे मनस्थातुं वीक्षमाणो महाबलौ कपे परमभीतस्य व्यवससादः चिंतयित्वा स धर्मात्मा विमृश्य गुरुलाघवं सुग्रीवः परमोद्विग्नः सर्वैरनुचरैः सह। उसका मन एक जगह ठहरा नहीं, बहुत ज्यादा भटकने लगा। वो चारों तरफ बार बार देख रहा था, घबराहट के मारे उसका मन व्याकुल हो रहा था। इस तरह वो धर्मात्मा सुग्रीव, ये जो दोनों आए हैं, इन दोनों का आने का क्या पॉजिटिव सेंस है या नेगेटिव सेंस है, इन दोनों को विचार करके तो उसने अपने अनुचर जो उसके फॉलोअर हैं उन सब के साथ डिलिबरेशन विचार करने लगा। ततः सचिवेभ्यस्तु सुग्रीवः प्लगवाधिपः शशंस परमोद्विग्नः पश्यन्तौ राम लक्ष्मणौ एतौ वनमिदं दुर्गं वाली प्रणिहितौ ध्रुवं छद्मना चिरवसनौ प्रचरन्त विहागतौ। तो अपने मिनिस्टर्स हैं, मंत्री हैं, उनके साथ उसने ये विचार विमर्श किया, ऐसे रिमोट जंगल के एरिया में ये दोनों क्यों आए हैं, जरूर ये वाली के द्वारा आए होंगे, छद्मवेश में अपनी छुपा करके कपड़े बदल के।
पेड़ों के छाल पहन करके आए हैं हमें पता करने के लिए। ततः सुग्रीव सचिवा दृष्ट्वा परमधन्विनौ जग्मुर्गिरे तटा तस्मात् अन्यत् शिखरमुत्तमम्। सब बंदरों ने उनको देखा, वो दोनों भाइयों को जो धनो बाण और तलवार लेकर के इधर उधर घूम रहे थे। देखने के बाद वो सबके सब उछल कूद करके एक दूसरे पहाड़ में चले गए। एकमेकायन गताः प्लवमाना गिरेर्गिरिं प्रकम्पयतु वेगेन गिरिणाम शिखराण्यपि। तो वो जल्दी जल्दी एक पहाड़ से दूसरे पहाड़, एक पेड़ से दूसरे पहाड़ को छलांग लगा लगा करके भागने लगे। दूर से एक पहाड़ पर चढ़ करके कांत में वो जम गए। ततः शाखां मृगाः सर्वे प्लवमाना महाबलाः बभञ्जुश्च नगान् तत्र पुष्पितान् दुर्ग संश्रितान्। उस बहुत दुर्गम जंगल में उनके उछल कूद के कारण कुछ पेड़ टूटे, कुछ फल फल नीचे गिरे। इस तरह अलग अलग जगह से सारे वानर भाग दौड़ करके आने लगे। उनके जोर जोर से उछल कूद करके भागने के कारण जो जंगल में हिरण थे, दूसरे जानवर थे, वो भी घबरा गए। तो इस तरह सारे वानर इधर उधर भाग करके एक दूसरे पहाड़ पर चढ़ करके इकट्ठा हुए। वहां उन्होंने अपना राजा सुग्रीव के चारों तरफ घेर करके हाथ जोड़ करके बैठ गए। ततस्तं भय संविघ्नं वाली किल्बिषशंकितम् उवाच हनुमान वाक्यम सुग्रीवं वाक्य कोविदः संभ्रम त्यजतामेष सर्वैर्वालिकृते महान मलयोऽयं गिरिवरो भयं नेहास्ति वालिनः। वो सब डरे हुए लोग और सुग्रीव को देख करके हनुमान नामक एक वानर ने बोला, सुग्रीव से बोला कि आप इतने डरे हुए क्यों हैं? तो ये जो मलय पहाड़ है, यहाँ डरने की कोई जरूरत नहीं है। एक तो यहाँ वाली आ नहीं सकता, दूसरा वाली का कहीं दूर दूर से अता पता दिख नहीं रहा है। आप लोगों का अंदर जो शाखा मृगत्व है, ये जो मंकी नेचर है, जिसके कारण आपकी जो दिल है या जो आपका माइंड है वो फ्लक्चुएट कर रहा है, इसीलिए आप बहुत जल्दी उतावले हो जाते हो, परेशान हो जाते हो। देखो, बुद्धि विज्ञान संपन्न इंगिते सर्वमाचर नहीं बुद्धिम गतो राजा सर्वभूतानि शास्ति। इसलिए हे राजा सुग्रीव, आप ज्ञान और बुद्धि, नॉलेज और विजडम, इन दोनों से युक्त होकर के जो इशारे हैं, जो जो गेस्चर्स हैं, उन इशारों से चीजों को समझने की कोशिश करिए। जो राजा बुद्धिहीन हो जाता है, विजडमलेस हो जाता है, वो कभी भी अपनी प्रजाओं का, अपनी सब्जेक्ट को ठीक से रूल नहीं कर सकता।
सुग्रीवस्तु शुभं वाक्यं श्रुत्वा सर्वं हनुमतः ततः शुभतरं वाक्यं हनुमन्तमुवाचः। दीर्घबाहु विशालाक्षौ शरचापासिधारिणौ कस्य न स्यात् भयं दृष्ट्वा ये तौ सुरसुतोपमौ। हनुमान की ये बातें सुन करके सुग्रीव ने हनुमान से कहा कि हे हनुमान, देखो ये दोनों बड़ी बड़ी भुजाएं वाले, जिनका सीना बड़ा चौड़ा है, हाथ में तलवार ले रखे हैं, पीठ पर धनु और बाण है, ऐसे दो देवताओं के संतान जैसा वीर युवकों को देख करके किसको डर नहीं होगा। वाली प्रणिहिता वेतौ शंके हम पुरुषोत्तमौ राजानो बहुमित्राश्च विश्वासो नात्र ही क्षमो। हे हनुमान, राजा लोग हमेशा बहुत ज्यादा दोस्त रखा करते हैं, अलग अलग तरह के दोस्त रखते हैं। मुझे ये डाउट है, शंके अहम, ये जो दोनों सुंदर लड़के हैं ये वाली प्रणिहितौ, इन दोनों को वाली ने भेजा है हमें मारने के लिए या हमारा पता लगाने के लिए। इसीलिए हर मनुष्य को ये पता लगाते रहना चाहिए कौन छद्म में छुप करके आया हुआ है, क्योंकि जो ट्रस्ट कर जाता है इजीली, जो इनोसेंट है, जो विजिलेंट नहीं है, ऐसे व्यक्तियों को ये छल कपट करने वाले शत्रु उनकी इनोसेंसी का फायदा उठा करके उन पर प्रहार करते हैं, उन पर अटैक करते हैं। कृत्येषु वाली मेधावी राजानो बहुदर्शिनः भवन्ति परहंतार ते ज्ञेया प्रकृतेर्नरे। आमतौर पर जो बहुत दूरदृष्टा राजा होते हैं, जो ग्रेट विजन वाले राजा होते हैं, वो अपने शत्रुओं को मारने के लिए हमेशा आम लोगों को यूज करते हैं। और वाली बहुत इंटेलिजेंट है, अपने विषयों में, अपने काम में वो बहुत एक्सपर्ट है, तो जरूर उसने ये आम इंसान दिखने वाले दोनों को हमारे लिए भेजा है। तौ त्वया प्राकृतेनैव गत्वा ज्ञेयौ प्लवंगम इंगितानां प्रकारैश्च रूप व्याभाषणेन च लक्षयस्व तयोर्भावं प्रहृष्ट मनसौ यदि विश्वासयन् प्रशंसाभिरिङ्गितैश्च पुनः पुनः ममेवाभिमुखं स्थित्वा पृच्छत्वं हरिपुंगव प्रयोजनं प्रवेशस्य वनस्यास्य धनुर्धरौ।
इसीलिए हे हनुमान, आप आम व्यक्ति के वेश धारण करके वहां जाओ और जाकर के पता लगाओ उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है, इंगित, उनकी जो ट्रेड्स है, जो हैबिचुअल ट्रेड्स हैं, और उनकी जो बातचीत है, उन बातचीत के द्वारा उनके बॉडी लैंग्वेज को समझ करके, उनकी गेस्चर को देख करके पता लगाओ कि वो किस तरह के व्यक्ति हैं। पहले उनकी प्रशंसा करना उनके हर चीज की, फिर उनके मुंह को, फेस को देखना, उनके बॉडी लैंग्वेज को देखना, फिर उनसे पता लगाने की कोशिश करना उनका इंटेंशन क्या है और वो यहाँ क्यों आए हुए हैं। हे हनुमान, आप और जा करके ये सब चीजें करो। वचो विज्ञाय हनुमान सुग्रीवस्य महात्मनः पर्वतात् ऋष्यमूकात्तु पुप्लुवे यत्र राघव। कपिरूपं परित्यज्य हनुमान मारुतात्मजः भिक्षुरूपं ततो भेजे शठबुद्धि तया कपिः। अध्याय अगला सर्ग जाने से पहले आ, जैसे कि आप देख रहे हैं, जैसे जैसे Valmiki Ramayana पढ़ते हैं, ऐसे बहुत सारे जो बहुत क्रुशियल पॉइंट है आप देखते हैं वो Valmiki Ramayana में नहीं है। जैसे सीता का स्वयंवर नहीं था, जैसे रावण जनक के वहां नहीं आया था, जैसे लक्ष्मण का लक्ष्मण रेखा नहीं थी, जैसे अहल्या वाली जो स्टोरी है वो एक दूसरे रूप में था, जैसे सबरी ने शबरी की स्टोरी आपने पढ़ी वो बिल्कुल Valmiki Ramayana में अलग है, जो आम व्यवहार में अलग है। इसी तरह ये जो आज आप देखेंगे हनुमान और राम लक्ष्मण की जो पहली बार मुलाकात, जो स्टोरियां हम सुनते हैं या हमें बताया जाता है दूसरे दूसरे रामायणों से कि हनुमान वहां देख करके बहुत राम लक्ष्मण को दूर से देख करके समझ गया ये भगवान आ गए हैं, वो खुश हो गया, जाकर उनके पैरों में गिर गया और आदि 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 दिखाते हैं। पर Valmiki Ramayana में ऐसा कुछ भी नहीं है। अब आप देखेंगे सुग्रीव के द्वारा हनुमान, सुग्रीव का मंत्री है हनुमान, हनुमान जाता है राम लक्ष्मण के की बॉडी लैंग्वेज को स्टडी करने के लिए, रूप बदल के जाता है, उनसे बातचीत करता है, उनको प्रेज करता है। फिर जब कोई चीजें नहीं निकलता फिर वो बड़ा साफ गोई के साथ बोलता है, देखो मैं एक वानर हूँ, मैं सुग्रीव का मंत्री हूँ, मैं जस्ट ये पता करने आया हूँ कि आप दोनों कौन हैं।
तो फिर लक्ष्मण अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं, हम वो हैं, अयोध्या के हैं वगैरह वगैरह। तो फिर वो जैसे एक डिप्लोमेट के बात करता हनुमान बिल्कुल वही बात करता है। तो उसमें कोई ऐसा नहीं है कि हनुमान राम लक्ष्मण को देख करके भगवान समझ बैठा या राम लक्ष्मण हनुमान को पहचान गए या हनुमान आकर पैरों में गिर गया, नथिंग, ऐसा कुछ भी नहीं। ये बहुत चीज, चीजें Valmiki Ramayana पढ़ने के बाद आपको वो दोनों को आप कंपेयर करेंगे। तो ये जो अध्याय अभी देखेंगे सर्ग, ये बड़ा क्रुशियल है क्योंकि हनुमान की एंट्री होती है, राम लक्ष्मण से मिलते हैं। अब आप कंपेयर करिए जो स्टोरी आपने सुनी है, पढ़ी है, अब Valmiki Ramayana में जो लिखी है उसमें कितनी सिमिलरिटीज है और कितने फर्क है। वचो विज्ञाय हनुमान सुग्रीवस्य महात्मनः पर्वतात् ऋष्यमुखात्तु पुप्लुवे यत्र राघवौ कपिरूपं परित्यज्य हनुमान मारुतात्मज भिक्षुरूपं ततो भेजे शठबुद्धि तया कपिः। तो महात्मा सुग्रीव की ये बातें सुन करके rishyamuk पर्वत से उछल उछल करके हनुमान जहां पर ये दोनों राघव राम और लक्ष्मण थे वहां पहुंचा और वहां अपना असली रूप को छुपा करके उसने भिक्षु रूप, एक साधु या तपस्वी का रूप धारण करके शठबुद्धिया छल के रूप में वो वहां पहुंचा। ततः स हनुमान वाचा श्लक्ष्णया सुमनोज्ञया विनीतवदुपागम्य राघवौ प्रणिपत्य च आबभाषे तथा वीरौ यथावत् प्रशंस च संपूज्य विधिवत् वीरौ हनुमान मारुतात्मज उवाच कामतो वाक्यम मृदु सत्य पराक्रमौ। तो उसके बाद हनुमान जब इन दोनों के सामने पहुंचा, बहुत ही सॉफ्ट ह्यूमिलिटी के साथ, विनम्रता के साथ, कोमल शब्दों में, और ऐसे शब्द जो सुनने में मीठा लगे, ऐसे मीठे शब्दों के साथ उसने राम और लक्ष्मण को अभिवादन, ग्रीटिंग करके उनकी प्रशंसा की, क्योंकि यही सुग्रीव ने कहा था कि जाकर के उनको प्रशंसा करना, तारीफ करना और बातचीत के छल में पता लगाने की कोशिश करना, ये कौन है, वाली के द्वारा तो भेजे गए नहीं है। राजर्षि देव प्रतिमौ तापसौ शंसित व्रतौ, आप दोनों तो रॉयल सेज लग रहे हैं, राजर्षि लग रहे हैं, मतलब आपके अंदर वो रॉयलनेस भी झलक रहा है, और ये जो ऋषियों के कपड़े पहन रखे हैं तो ऋषि लगता है, माना आप राजर्षि हो या आप देवता जैसे हो या राजर्षि जैसे लग रहे हो, दोनों तपस्वी हो, दोनों व्रत पालन करने वाले लगते हो। देशम कथमिमं प्राप्तौ, तो फिर आप इस जंगली देश को क्यों आए हो? त्रासयन्तौ मृगगणान अन्यांच वनचारिणा, और यहाँ दूसरे जानवरों को डरा कर डरा डरा रहे हो, बाकी जो पशु पक्षी हैं इनको आपके आने के कारण वो डर रहे, तो आप यहाँ क्यों आए हो?
pampa तीर रुहान वृक्षान वीक्षमाणौ समन्ततः इमां नदीं शुभजलां शोभयन्तौ तपस्विनौ धैर्यवन्तौ सुवर्णाभौ कौ युवां चिरवाससौ निःश्वसन्तौ वरभुजौ पीडयन्तौ इमाः प्रजा। आप दोनों इस pampa झील के किनारे पेड़ों को देखते हुए आ रहे हो। इस ये जो नदी बह रही है सुंदर पानी वाली, इन ये नदी को देखते देखते आप दोनों चल रहे हो, बड़े तपस्वी लग रहे हो, बहुत ही धैर्यवान, शांत, कूल, काम लग रहे हो, सोना जैसा चमकता हुआ आपका शरीर है। पर आप वो जानवरों के जो छाल है, मतलब जो या पेड़ों की जो छाल है बाहर के, वो पहन रखे हो, लंबी लंबी सांसें ले रखे ले रहे हो, बड़ी बड़ी भुजाएं आपकी हैं। ऐसे जो दो आप दोनों यहाँ जंगल के प्राणियों को डरा करके क्यों आ रहे हो? सिंह विप्रेक्षितौ वीरौ महाबल परिक्रमौ शक्र चाप निभे चापे गृहीत्वा शत्रुसूदनौ श्रीमन्तौ रूप संपन्नौ वृषभ श्रेष्ठ विक्रमौ हस्ति हस्तोपम भुजौ द्वितिमन्तौ नरर्षभौ। सुग्रीव ने बोला था ये उनके अच्छी तरह प्रशंसा करना जिससे खुश होकर वो सही बात बता दे। तो वो हनुमान तारीफ कर रहा है, आप दोनों शेर जैसे वीर लग रहे हो, इंद्र जैसा चमक है आप में, ये बढ़िया खूबसूरत धनु लेकर घूम रहे हो, श्रीमंत बड़े सुंदर हो, हाथी की झुंड जैसी आपकी दोनों भुजाएं हैं, आप दोनों राजा बनने लायक हो। फिर ऐसे जंगली देश में आप क्यों आए हो? पद्म पत्रे क्षणो वीरौ, आप दोनों की आंखें तो कमल जैसा है, जटा मंडल धारिणौ, पर आप लोगों ने जटा बांध रखी है सर पे और शरीर में आप पेड़ों के छाल पहन रखे हो। अन्योन्य सदृशौ वीरौ, आप दोनों एक जैसे लग रहे हो। देवलोकादि इवागतौ, ऐसा लगता है मानो आप दोनों सीधे स्वर्ग से ही आए हो। यदृच्छयेव संप्राप्तौ चंद्र सूर्यौ वसुंधराम, ऐसा लगता है मानो चांद और सूरज दोनों धरती पर आ गए हो। विशाल वक्षसौ वीरौ, आप दोनों की सीना बहुत चौड़ा चौड़ा है। मानुषौ देवरूपिणौ, ऐसा लग रहा है मानो कोई देवता मनुष्य के रूप में आ गया हो। सिंह स्कंधौ, आपका कंधा शेर जैसा है। महोत्साह, आपके अंदर बहुत ताकत लग रहा है। समदाइव गो वृषौ, और बहुत पावरफुल सांड की तरह आप लग रहे हो। आयाताश्च सुवृत्ताश्च बाहव परिघोपमा सर्वभूषण भूषारा किमर्थम न विभूषितः। और आपकी हाथ भुजाएं इतने चौड़े चौड़े हैं, गोल गोल हैं, पर कमाल है, आपके हाथों में कोई आभूषण ही नहीं है, कुछ आपने पहना नहीं है। उभौ योग्यावहं मन्ये रक्षितुं पृथिवीमिमां ससागर वनाम कृत्स्नाम विंध्य मेरु विभूषिता। मुझे तो लगता है आप दोनों इस पूरी धरती का राजा होना चाहिए, समुंदर से लेकर के विंध्य पर्वत तक ये पूरी धरती का आपको राज करना चाहिए, पर आप यहाँ जंगल में क्यों घूम रहे हो? इमे च धनुषी चित्रे श्लष्णे चित्रानुलेपने प्रकाशेते यथेन्द्रस्य वज्रे हेम विभूषिते। जैसे इंद्र का वज्र चमकता है, ऐसे आप दोनों की ये जो बड़ा चिकने चिकने और खूबसूरत धनु बड़ा चमक रहा है। संपूर्ण निशितैर्वाणी स्तुणाश्च शुभ दर्शन जीवितांत करेर घोरे शशद्भिरेव पन्नगै। और आपकी तर्कस में, तर्कस समझते हैं ना, क्यूवर, जिसके अंदर वो, वो बाण रहता है, वो आपके तर्कस के अंदर बिल्कुल तीखे तीखे बाण रखे हुए दिखते हैं। ऐसा लगता है जैसे किसी की जान लेने वाले हैं, ऐसे लगता है जैसे कई फन उठाए हुए सांप की तरह है ये आपके जो तर्कस में बाण। महाप्रमाणौ विस्तीर्णौ तप्तहाटक भूषितौ खड्गावेतौ विराजेते निर्मुक्ता विवपन्नगौ। और आपके हाथों में ये जो बड़े बड़े तलवार दोनों है, सोने के आभूषण, सोना जैसा चमकता हुआ, ऐसा लगता है मानो जो सांप जो है वो अपने बिल से बाहर निकल गया हो। एवं माम परिभाषंतम कस्माद् वै नाभिभाषतः। हे तपस्वी, आप दोनों को मैं इतनी सारे सवाल पूछ रहा हूं, आप कुछ बता क्यों नहीं रहे हो? अच्छा चलो, आप नहीं बताओ तो मैं बता देता हूं मैं कौन हूं। सुग्रीवो नाम धर्मात्मा कश्चित वानर यूथपः। देखो जी, सुग्रीव नामक एक धर्मात्मा है, बड़ा धार्मिक वानरों का राजा है, वीरो बहुत वीर है, विनिकृतो भ्रात्रा, पर उसकी भाई ने उसको अपने राज्य से, घर से निकाल दिया है। जगत भ्रमति दुखित, बेचारा दुखी होकर इधर उधर भटकता है। प्राप्तोहम प्रेषितस्तेन सुग्रीवेण महात्मना राज्ञा वानर मुख्यानाम हनुमान नाम वानर। उसी महात्मा सुग्रीव के द्वारा मैं आपके पास दूत बन के आया हूं। मेरा नाम हनुमान है, मैं एक वानर हूं। युवाभ्याम सह धर्मात्मा सुग्रीव सख्यमिच्छति तस्य मां सचिवं वित्तं वानरं पवनात्मजम। और आप दोनों के साथ हमारे राजा धर्मात्मा सुग्रीव दोस्ती करना चाहते हैं, मित्रता, फ्रेंडशिप करना चाहते हैं, और मुझे, मैं उनका सचिव हूं, सेक्रेटरी हूं, मिनिस्टर हूं, और मैं पवन का बेटा हूं।
भिक्षु रूप प्रतिच्छन्नम सुग्रीव प्रियकाम्यया, सुग्रीव की वेलविशर हूं, इसीलिए सकल बदल करके तपस्वी वेश में आप दोनों के पास आया हूं पता करने के लिए कि आप दोनों कौन है। ऋष्यमूकादिह प्राप्तम कामगम कामरूपिणम, मैं ऋष्यमूक पर्वत से आया हूं और मेरे में ये शक्ति है कि मैं अपनी इच्छा के अनुसार कैसा भी रूप धारण कर सकता हूं और कैसे भी जा सकता हूं। एवं उक्त्वा तु हनुमान तौ वीरौ राम लक्ष्मणौ वाक्यज्ञौ वाक्यकुशलः पुनर्नोवाच किंचन। एतत् श्रुत्वा वचस्तस्य रामो लक्ष्मणमब्रवीत् प्रहृष्टवदनः श्रीमान् भ्रातरं पार्श्वतः स्थितम्। इस तरह कह करके हनुमान अपने आप को चुप कर दिया। ये सुन करके राम ने लक्ष्मण को, जो कि अपने पास ही खड़े थे, उनको बोला, सचिवोयम कपिंद्रस्य सुग्रीवस्य महात्मन। हे लक्ष्मण, ये कह रहे हैं कि ये वो बानर राज सुग्रीव जिसको हम ढूंढ रहे थे, ये उसी सुग्रीव का सचिव है, सेक्रेटरी है, मिनिस्टर है। तमेव कांक्षमाणस्य ममांतिकम उपागतः, हम जिसको ढूंढ रहे थे वो हमारे बारे में पता करने के लिए हमारे पास पहुंचा हुआ है। तम अभ्यभाष सौमित्रे सुग्रीव सचिवम कपिम वाक्यज्ञम मधुरैर्वाक्यै स्नेह युक्तम अरिंदम। हे शत्रु को जीतने वाला लक्ष्मण, आप उस सुग्रीव के सचिव इस हनुमान नामक वानर से मीठे शब्दों में ये बोलिए, क्या? नानृग्वेद विनीतस्य नायजुर्वेदधारिणः नासाम वेद विदुष सख्यमेवं विभाषितुं नूनं व्याकरणं कृत्स्न मनेन बहुधा श्रुतं बहुव्याहरतानेन न किंचित अपशब्दितम। लक्ष्मण, आपने नोट किया, ये जो वानर है सुग्रीव का मंत्री, ये इतने देर से हमसे बात कर रहा था, उसकी लैंग्वेज को आपने नोट किया? कोई भी व्यक्ति जो ऋग्वेद को पढ़ा हुआ ना हो, जो यजुर्वेद को पढ़ा हुआ ना हो, जो सामवेद को पढ़ा हुआ ना हो, वो ऐसी वाणी बोल नहीं सकता। ये जरूर पूरा का पूरा व्याकरण पढ़ा हुआ है, क्योंकि उसके पूरे इतने देर तक बातचीत में एक बार भी उन्होंने कोई गलत शब्द नहीं बोला। इसका अर्थ है कि लगता है कि ये बड़ा ज्ञानी है, विद्वान है। और कैसा? न मुखे नेत्रयोर्वापि ललाटे च भ्रुवोस्तथा अन्येष्वपि च गात्रेषु दोष संवदित क्वचित। और आपने नोट किया लक्ष्मण, ये जो वानर बात करते समय उसके मुंह में, उनके आंखों में, उसकी फोरहेड ललाट में, और भ्रुवोः उसकी जो आईब्रोज के बीच में, पूरे शरीर में कहीं भी कोई गलत वाइब्रेशन या कोई गलत मूवमेंट या बॉडी लैंग्वेज आपको दिखाई नहीं दिया। ऐसा लगता है कि बहुत ही मैच्योर, बहुत ही एजुकेटेड, बहुत ही स्कॉलर टाइप का व्यक्ति। ऐसा व्यक्ति जब बोलता है तो उसकी भाषा में कोई गलतियां नहीं दिखती है, उसकी जो एक्सप्रेशन है उसमें कोई गलतियां नहीं दिखती है, उसकी बॉडी लैंग्वेज बहुत कूल, काम और मैनेज दिखते हैं, और जो चीजें वो बोल रहा है वो बहुत नपा चुपा सा लगता है, मतलब it's well trained, well educated ये व्यक्ति लग रहा है। अविस्तराम असंदिग्धम अविलंबितम अद्रुतम, इस व्यक्ति ने जो भी बोला कोई बहुत ज्यादा एलाबोरेट नहीं था, असंदिग्धम अर्थात डाउटफुल नहीं था, मतलब ऐसा लगता था कि जैसे पूरे कन्विक्शन के साथ बोल रहा हो। अविलंबितम, ऐसा नहीं कि वो अपने वाक्यों को बहुत ड्रैग कर रहा था। अद्रुतम, और बहुत फास्ट भी नहीं बोल रहा था, और उसकी बातें ना उरस्थम सीने के अंदर रहता था, ना कंठगम गले के अंदर रहता था, बिल्कुल एक मिड स्पेस में, मीडियम स्पेस में, टोन में वो बात कर रहा था। कुछ समझ में आया? चेस्ट में रहना, गले में रहना। कभी कभी आप बात करते हैं तो आपकी आधी बातें तो मुंह से बाहर निकल आती है, आधी बातें आपको लगता है आपने बोला पर सामने वाले को सुनाई नहीं देता। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे मेरे जैसे व्यक्ति, वो इतने जोर जोर से बोलते हैं <laughs> बहुत लाउडली बोलते हैं। और हनुमान में ये दोनों नहीं था, ना ये बहुत लाउडली बोल रहा था, ना इतना धीमा बोल रहा था, या बीच बीच में उसके शब्द क्लियर नहीं निकल रहे थे, ऐसा कुछ नहीं, बिल्कुल मीडियम स्पेस में, मीडियम टोन में, और हर शब्द को क्लियर करके, ना ज्यादा लंबा खींच के बोल रहा था, वह बहुत स्लो बोल रहा था, जैसा बोलना चाहिए ऐसा ही बोल रहा था। इस सब का मतलब क्या है कि जरूर ये बहुत कोई एजुकेटेड, वेल लर्नड और वेल ट्रेंड व्यक्ति है। संस्कार क्रम संपन्न मद्रताम अविलंबिताम उच्चारयति कल्याणी वाचम हृदयहारिणी। और जब वो बोल रहा था उसकी लैंग्वेज बहुत रिफाइंड थी, बहुत फास्ट नहीं थी, बहुत स्लो भी नहीं थी। कल्याणी ऑस्पिशियस वो था, हृदयहारिणी दिल को छूने वाली बातें बोल रहा था। अनया चित्रया वाचा त्रिस्थान व्यंजनास्थया कस्य नाराध्यते चित्त मुद्यता सेररेरपि। और इस तरह की उसकी जो उसकी जो डिलीवरी थी, स्पीच डिलीवरी, वो तीन जगह से निकल रहा था।
और ऐसे तीन जगह से निकलते हुए वाणी किसके दिल को नहीं छुएगा। ये तीन जगह कहाँ होता है? हृदय से, मुंह से और मस्तिष्क से। इसका क्या अर्थ समझते हैं? जब आप बोलते हैं अच्छा अच्छा वचन क्या होता है? अच्छा वाणी आप दिल से बोलते हैं, मतलब आप आर्टिफिशियल नहीं है। Whatever you are saying, you are saying with conviction, with your emotion, that is from दिल। मुंह से क्लियर कट बोलते हैं कैटेगरिकली। और तीसरा स्थान क्या है? मस्तिष्क। क्यों? ब्रेन, मतलब with with proper thought, proper deliberation. जो मुंह में आया, भाई इमोशनल है, मुंह में जो आया बक गया, नहीं। जो भी बोलता है उसमें तीन चीजें इन्वॉल्व होगा। तो बेस्ट कम्युनिकेशन क्या होता है? जहां दिल, दिमाग और जीव ये तीनों सिंक्रोनाइज हो। दिमाग वेल थॉट, वेल डेलिबरेटेड हो, दिल इनोसेंटली कन्विक्शन के साथ, ऑनेस्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड, और वाणी क्लियर कट। ऐसा नहीं कि गले में आधा रह गया, यहाँ आधा रह गया, आप का को खा बोल रहे हो, खा को गा बोल रहे हो। जो जिस अक्षर को, जिस लेटर को मुंह के जिस स्थान पर जैसे बोलना चाहिए, आप उसी एक्सेंट, उसी प्रोनाउंसिएशन के साथ आप बोलते हो। तो जब ये तीनों का मिश्रण होता है तो वो स्पीच बेस्ट होता है, दिल को छूने वाला। ध्यान दीजिए कितना खूबसूरत बातें हैं। तो हनुमान उसी तरह बोल रहा है, एवं विधो यस्य दूतो न भवेत् पार्थिवस्य तु सिद्ध्यन्ति हि कथम तस्य कार्याणां गतयो नघ। ये श्लोक ध्यान दीजिए। तो राम कह रहे लक्ष्मण कहे, लक्ष्मण इस तरह का दूत जिस राजा के पास होगा उसका कौन सा काम नहीं बनेगा, अर्थात सब काम बन जाएगा। एवं उक्तस्तु सौमित्री सुग्रीव सचिवं कपिम अभ्यभाषत वाक्यज्ञो वाक्यज्ञम पवनात्मजम। इस तरह राम के द्वारा लक्ष्मण को बताए जाने पर लक्ष्मण ने सुग्रीव के मंत्री उस पवन पुत्र हनुमान से ये बोला, विदितौ नवगुण विद्वान सुग्रीवस्य महात्मनः तमेव चावं मार्गा व सुग्रीवं प्लवगेश्वरम। हाँ जी हनुमान जी, हम तो उस सुग्रीव के बारे में सुन रखे थे, उसी को तो ढूंढते ढूंढते यहाँ पहुंचे, हम तो उनसे मिलना चाहते हैं, हम तो आए हैं सुग्रीव से मिलने। यथा ब्रवीषि हनुमान सुग्रीव वचनादिह तत्तथा ही करिष्यावो वचनात् तव सत्तम। इसलिए हे हनुमान, हम खुद ही उनसे मिलना चाहते हैं, हमें उनसे मिलवा दो, जो वो कहेंगे हम दोनों वो करने के लिए तैयार हैं।
तत्तस्य वाक्यं निपुणं निशम्य प्रहृष्ट रूपः पवनात्मजः कपि मनः समाधाय जयोपपत्तौ सख्यं तदा कर्तुम ये शताभ्याम। इस तरह लक्ष्मण की बात सुन करके हनुमान को भी बड़ी खुशी हुई। उसने मनी मन सोचा, मेरे राजा का जय हो, मेरे राजा को सुग्रीव को भी इनके साथ दोस्ती करनी थी, ये तो खुद ही कहते हैं हमें सुग्रीव से मिलना है, तो अच्छा है कि दोनों के बीच में दोस्ती हो जाए। इस तरह बातचीत में हम अगले सर्ग में चलेंगे, चौथे सर्ग में, वो मैं आपको स्टोरी सुना दूंगा। राम और लक्ष्मण की ये बात सुन करके उनका महाराज सुग्रीव के प्रति राम और लक्ष्मण के मन में बहुत स्वीट इमोशंस हैं, अच्छी फीलिंग्स हैं, और सुग्रीव से भी उनका कोई काम है, ये सब जान करके हनुमान को बड़ी खुशी हुई, मनी मन बड़ा खुश हुआ और उसने मनी मन सोचा कि हमारे रा, राजा सुग्रीव को भी इनकी जरूरत है, क्योंकि वो भी राज्य से निकाले गए हैं, उनको भी किसी साथी की जरूरत थी, तो शायद ये हमारे राजा को भी हेल्प करें और हमारे राजा को, हमारे राजा से इनका भी कोई काम है, तो दोनों एक दूसरे को हेल्प कर सकते हैं, तो अच्छा बनेगा। तब हनुमान ने दोनों से पूछा, आप दोनों यहाँ क्यों आए हो, आप कौन है, पहले अपना परिचय तो दीजिए। ये बड़ा इतना रिमोट एरिया है, इतना दुर्गम, जहां एंट्री करना मुश्किल है, यहाँ नॉर्मली कोई आते नहीं है, तो आप लोग क्यों आए हो और आपके आने के कारण पशु पक्षी डरे हुए हैं, तो कोई आपकी गुप्त हिडन एजेंडा तो नहीं है। ये सुन करके राम ने लक्ष्मण को बोला कि आप ही उनको समझाओ हम कौन है। तो लक्ष्मण ने फिर हनुमान से राम का और खुद का परिचय दिया कि अयोध्या नामक एक राज्य है, वहां दशरथ नामक एक बहुत ही फेमस धर्मज्ञ राजा है, उनका ये उनके बड़ा बेटा है, मैं उनका छोटा बेटा हूँ। किसी कारणवश हमें हमारे राज्य हमसे छीन गया, तो हमें जंगल आना पड़ा और वनवास के लिए, और यहाँ पर आ, हमारे ये बड़े भाई राम है, इनकी पत्नी सीता को किसी राक्षस ने हर लिया और हम वो जान नहीं पा रहे हैं कि वो राक्षस कौन है, कहाँ रहता है, क्या करता है। यही पता लगाने के लिए हम ढूंढ रहे हैं। और हमें धनु नामक एक राक्षस जो अभिशाप मिलने के कारण कबंध बना था, उस कबंध से ही हमें पता चला कि सुग्रीव नामक एक वानर राजा किष्किंधा में pampa लेक के पास ऋष्यमूक को पहाड़ में रहते हैं।
और वो बहुत वीर हैं, पराक्रमी हैं और वो आपको मदद कर सकते हैं। इसीलिए हम सुग्रीव को ढूंढते ढूंढते यहाँ आए हैं, जिससे कि वो हमें वैदेही को ढूंढने में मदद कर सकें। तो हम दोनों यहाँ आपके राजा सुग्रीव के रिफ्यूज शरण में आए हैं। और ये जो राम आप देख रहे हो, ये दुनिया का सबसे बड़ा वीर है, दशरथ जैसे राजा का संतान है। इसके बावजूद भी वो भी सुग्रीव के शरण में आना चाहते हैं। आप हमें उनके पास ले चलिए, मिला दीजिए। ये सुन करके हनुमान ने दोनों राजकुमार, दोनों राम और लक्ष्मण से बोला, देखिए शब्द क्या यूज किया, हे दोनों राजकुमारों, प्रिंसेस, वानर राज सुग्रीव को आप जैसे बुद्धिमान, इंटेलिजेंट, जितेंद्रिय, जिन्होंने अपने शरीर और सेंसेस पर कंट्रोल पा रखा है, क्रोध जयी, जिन्होंने अपने क्रोध को जीत रखा है, कूल, काम, वीर जैसे लोगों की जरूरत थी, क्योंकि उनकी भी पत्नी को उनके भाई ने हड़प लिया है, उनको राज्य से निकाल दिया है और वो अपने भाई बाली के डर से वो यहाँ छुपे हुए हैं। सो और वो भी किसी की हेल्प चाह रहे थे। सौभाग्य से आप दोनों यहाँ पहुंचे हो और आप दोनों उनको हेल्प कर सकते हो उनकी पत्नी छुड़ाने में और राज्य छुड़ाने में, और हमारे राजा आपको भी मदद कर सकते हैं। तो एक दूसरे को आप दोनों सहायक कर सकते हो, ये अच्छी बात है। तो फिर तो चलिए, फिर मैं आपको हमारे राजा सुग्रीव से मिलाता हूं। तब लक्ष्मण राम से बोले कि ये इस वानर की बात सुनकर के ऐसे लगता है कि सुग्रीव को भी हमारी भी जरूरत है। ऐसी हालत में हमारे लिए तो फायदा है, क्योंकि अगर हम उसको उसकी जो विपत्ति है उसमें हेल्प करें तो वो हमें जरूर सीता ढूंढने में हेल्प करेगा। तो मुझे लगता है हमारा कार्य सिद्धि अब जरूर होगी। तब हनुमान ने कहा कि आप दोनों अब आप मेरे साथ चलिए, मैं आपको साथ ले चलूंगा सुग्रीव के पास। तो राम लक्ष्मण ने जब हाँ कहा तो उन्होंने कहा आप आइए, आप दोनों को मैं अपने कंधे में बैठा के ले जाऊंगा पीठ में। तो उन्होंने दोनों को अपने पीठ पर बैठाया और सुग्रीव के पास ले गए। हनुमान मनी मन बड़े खुश थे कि हमारे राजा का भी फायदा हो जाएगा इन दोनों से, और इन दोनों को हमारे राजा भी हेल्प करेंगे, तो दोनों की मैत्री हो जाएगी। तो इस तरह हम चौथा सर्ग आज पूरा करते हैं। अगले बार फिर आगे की कहानी आप सुनेंगे।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।